नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डेविड, स्वागत करता हूं आपका vermatech यूट्यूब चैनल में। गाइज यहाँ पे जो सीटेट का फॉर्म फिलअप हो रहा है, इसमें दोस्तों आप लोग को जो फोटो और सिग्नेचर कैसा अपलोड करना है ये जानना दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लोग गलत फोटो और सिग्नेचर अपलोड करते हैं तो दोस्तों हो सकता है आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाए या कोई भी कारण से आपका पेंडिंग में चला जाए। तो दोस्तों आप लोग को फोटो और सिग्नेचर बहुत ही अच्छी तरीक़ा से अपलोड करना होता है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोग बताएंगे कि कैसा इसमें फ़ोटो और सिग्नेचर मांग रहा है, क्या क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए आपका जो फोटो और सिग्नेचर है उसमें, अगर वो नहीं होगा तो दोस्तों आप लोग को दिक्कत हो सकता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे हम आप लोग को नोटिफिकेशन पे लेके चलते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो स्टेप थ्री है इसमें दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है upload scan image and latest photography and signature. यहाँ पे दोस्तों बताया गया है कि जो आप लोग का फोटोग्राफी होना चाहिए वो लेटेस्ट होना चाहिए, यानी कि हाल ही का खींचा होना चाहिए। तो दोस्तों आप लोग ऐसा मत अपलोड कर दीजिएगा जो पहले मतलब बहुत दिन हो गया और उससे आपका फेस मैच नहीं करता है थोड़ा सा, तो वो भी दोस्तों आप लोग को फ़ोटो अपलोड नहीं करना है। आप लोग को लेटेस्ट फ़ोटो एकदम ही अपलोड करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है scan photo and signature are mandatory, मतलब कि फ़ोटो को स्कैन करके यहाँ पे अपलोड करना है ये, और सिग्नेचर को, ये बात को दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना है। Upload scan photography and signature in JPG format, यानी कि दोस्तों आप लोग जो भी फोटो और सिग्नेचर को स्कैन कीजिएगा उसका जो फॉर्मेट होना चाहिए वो जेपीजी में होना चाहिए या जेपीईजी में होना चाहिए, ये दोनों फॉर्मेट में से कोई एक फॉर्मेट में आपका होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया है साइज स्कैन फोटोग्राफी बिटवीन यहाँ पे 10 से 100 केबी के बीच में आपका जो फोटो का साइज है वो रहेगा तो चलेगा, 10 केबी से डाउन रहेगा तो वो यहाँ पे अपलोड नहीं होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे इमेज का डायमेंशन भी बताया गया है कि आपका डायमेंशन कितना होना चाहिए, लंबाई चौड़ाई यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं स्पष्ट बताया हुआ है। आप लोग चाहें तो इसको भी मेंशन कर सकते हैं। Size of scan signature should between तीन से तीस के बी। यहाँ पर दोस्तों जो बताया गया है कि आप लोग का जो सिग्नेचर होगा वो आप लोग को जो तीन के बी से लेकर तीस के बी के बीच में होगा, तीन के बी से छोटा नहीं होना चाहिए और तीस के बी से बड़ा नहीं होना चाहिए जो आप लोग सिग्नेचर अपलोड करेंगे। और यहाँ दोस्तों सिग्नेचर का भी डायमेंशन बताया गया है कैसा आप लोग को सिग्नेचर अपलोड करना है। और दोस्तों आगे पढ़ लेते हैं तो लिखा हुआ है the candidate are advise to keep the scan image for latest photograph and signature of the candidate ready in JPG format. यहाँ दोस्तों बताया गया है कि आप लोग जो फोटो अपलोड करेंगे वो लेटेस्ट है, लेटेस्ट फोटो ही अपलोड करना है। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है, देख सकते हैं, ताकि बाद में आप लोग को जो फोटो से मिलाया जाए तो वो सही सही मिल पाए। इसके लिए दोस्तों बताया जा रहा है कि आप लोग का जो फोटो है वो एकदम हाल ही का खींचा होना चाहिए। अब यहाँ आप दोस्तों देखेंगे कैसे आप लोग को फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। यहाँ दोस्तों जो आप लोग का सिग्नेचर है वो व्हाइट पेपर पे ही कीजिएगा, प्लेन पेपर पे, उस पर एकदम सिग्नेचर कीजिएगा। ब्लैक या ब्लू पेन से यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है तो दोस्तों आप लोग कोई पेन से भी कर सकते हैं। और जो दोस्तों फोटो अपलोड करना है उसका बैकग्राउंड के बारे में भी नहीं दिया हुआ है तो आप लोग दोस्तों कोई भी कलर का बैकग्राउंड को रख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। और दोस्तों आप लोग को बस लेटेस्ट फोटो रखना है, ये बात को ध्यान में रखना है, पुराना फोटो मत रखिएगा। और दोस्तों जहाँ तक इग्नोर कर पाइएगा, टोपी और यहाँ पे चश्मा है उसको इग्नोर कीजिएगा, उसको बिना लगाए ही खींचेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे दिखा देते हैं आप लोग को अपलोड कैसे करना है। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बताया गया है कि आप लोग का जो फोटोग्राफी होना चाहिए वो मिनिमम साइज 10 के बी और मैक्सिमम साइज 200 के बी बताया गया है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग को 100 के बी ही मैक्सिमम साइज बताया गया था, लेकिन दोस्तों यहाँ पे 200 के बी तक आप लोग यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं बताया गया है। तो चलिए हम यहाँ पे चूज फाइल पे चले जाते हैं। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास सब इमेज पड़ा हुआ है, तो हम अपना कोई भी एक इमेज सिलेक्ट कर लेते हैं जो कि साफ सुथरा इमेज है और आपका जो यहाँ पे 10 के बी से कम नहीं होना चाहिए, ये बात को आप लोगों को ध्यान में रखना है। और दोस्तों जो यहाँ पे देख सकते हैं ये रीनेम होता है, इसको मतलब कि ज़्यादा कुछ मत लिखिएगा, नहीं तो ये अपलोड नहीं होगा। सिंपल सा छोटा सा इमेज लिख दीजिएगा या कोई भी एक वर्ड लिख दीजिएगा। अब इस पर दोस्तों देखिए डबल क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे दोस्तों कुछ इस प्रकार से आएगा। तो यहाँ पे आप लोग चाहें तो इसको इधर उधर करके आप लोग सेट कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों आप लोग को ज़्यादा बेटर रहेगा यहाँ पे अपलोड ओरिजिनल है, इस पर क्लिक कीजिएगा। देखिए ये हमारा जो अपलोड वाला है वो अच्छी तरीके से आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपली हमको एक्शन वाले ऑप्शन के नीचे अपलोड का ऑप्शन मिल रहा है, तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों देखिए लिख दिया इमेज फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली, यानी कि हमारा जो इमेज फाइल है वो अपलोड हो गया। अब इसको हम ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों देखिए हमारा यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट था वो सक्सेसफुली यहाँ पे अपलोड हो गया। देख सकते हैं यहाँ पे व्यू वाले ऑप्शन में आ गया। इस पर क्लिक करके आप अपना जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं इस पर क्लिक करके आप लोग आसानी पूर्वक देख भी सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये हमारा जो फोटो है वो आ गया जो हम अपलोड किए थे। अब इसको यहाँ पे हम काट देते हैं क्योंकि अपलोड हो गया है सक्सेसफुली। अब सिग्नेचर वाले ऑप्शन पे जाते हैं दोस्तों और यहाँ पे चूज फाइल पे जाएंगे और जो भी अपना सिग्नेचर अपलोड करना चाहते हैं कोई सा भी पेन से कर सकते हैं, ब्लैक या ब्लू पेन से कोई से भी। तो चलिए हम यहाँ पे ब्लू पेन वाले पे क्लिक करते हैं और इसको भी दोस्तों आप लोग चाहें तो सेट कर सकते हैं। आप लोग को सेट नहीं करना है तो सिंपली अपलोड ओरिजिनल वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे अपलोड पे एक्शन के नीचे अपलोड मिल जाएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। देखिए ये भी हमारा अपलोड सक्सेसफुली हो गया। अब हम यहाँ पे ओके कर देंगे और देखिए ये दोनों फाइल हमारा सक्सेसफुली अपलोड हो गया। दोस्तों यहाँ पे हम आप लोग को अपलोड करके दिखला दिए कैसे आप लोग को अपलोड करना है। हम दोस्तों सिर्फ इस वीडियो में आप लोग को इतना ही बतलाने वाले थे। अगर दोस्तों आप लोग को कोई भी और भी प्रकार का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हमको अगर पता रहेगा तो हम आप लोग को ज़रूर जवाब देंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद पड़ा होगा। हम आज के इस वीडियो में आप लोग को बताएं कैसे आपका जो फोटो और सिग्नेचर है वो अपलोड करना है। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करें ताकि उन लोग को भी पता चल सके अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने में। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।